नमस्कार दोस्तों, आपका बेसिक एजुकेशन इंस्टीट्यूट के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, मध्य प्रदेश से निकलने वाली शिक्षा संबंधी कोई भी बड़ी खबर या अपडेट निकल कर आती है तो आप तक पहुंचाने का हम निरंतर प्रयास करते हैं। तो दोस्तों, आज मध्य प्रदेश के द्वारा निकाली गई दैनिक रोजगार समाचार में आपका स्वागत है। चलिए देखते हैं आखिरकार कौन कौन सी खबरें आज निकल कर आई हैं। दोस्तों, सबसे पहले जो खबर निकल के आ रही है वो आ रही है samvida nursing staff की तरफ से। samvida nursing staff भर्ती का paper leak हो गया, मामले को लेकर पक्ष, पर, जो परीक्षार्थी है उन्होंने हंगामा कर दिया है। बताया जा रहा है दोस्तों, एनएसयूआई ने एनएचएम कार्यालय पहुंचकर विरोध जताया, क्योंकि एनएचएम के दोषी अधिकारियों की कड़ी कार्रवाई और एजेंसी को ब्लैकलिस्ट करने की मांग की गई है। क्या है मामला, चलिए देखते हैं। नेशनल हेल्थ मिशन की परीक्षा के paper leak होने के लेकर शहर के परीक्षार्थियों ने हंगामा जारी कर दिया है। सात फरवरी को यह पेपर आयोजित किया गया था। samvida staff भर्ती का जो परीक्षा है उसे निरस्त कर दिया गया, क्योंकि पेपर देखिए इन्होंने यहाँ लिखा, उम्मीदवारों को पहले तो पर्यवेक्षक ने एग्जाम सर्वर स्लो होने का हवाला दिया। करीब 10 मिनट बाद परीक्षा निरस्त होने की सूचना उम्मीदवारों को दे दी गई थी। क्योंकि आपको बता दें दोस्तों कि यह जो पेपर था वो पहले से ही लीक हो चुका था, है ना। ये उन्होंने बताया है कि जो मतलब पेपर है वह लीक हो चुका था। देखिए, तो पहले हम आपको बताएं, पहले डॉक्टरों के पीएमटी कांड में भी प्रयागराज से आते थे साल भर। अब आपको बता दें ये साल भर होते क्या हैं? जब कोई भी अभ्यर्थी पेपर देने को जाता है तो उसके स्थान पर यदि किसी व्यक्ति, दूसरे व्यक्ति को बैठा दिया जाए या पेपर को पहले से ही पहले से ही बता दिया जाए तो वो जो कार्य करते हैं उन्हें हम साल्वर कहते हैं। तो अब जो देखो पहले क्या होता था, पीएमटी का जो प्रयागराज में साल्वर के द्वारा <coughs> एग्जाम को बैठाया जाता, परंतु अब नर्सिंग भर्ती के पेपर भी आउट होने लगे हैं। ये जो न्यूज निकल के आ रही है ना, हालांकि paper leak जो हुआ है, पुलिस कर्मचारी अन्य भर्ती परीक्षाओं से संबंधित कर रही है पूछताछ, है ना। तो प्रोफेसर मेडिकल टेस्ट जो होता है पीएमटी कांड में उत्तर प्रदेश बिहार के सरंगाना पकड़े गए थे। प्रयागराज बिहार में कई साल भर पीएमटी कांड में मध्य प्रदेश में पकड़े जा गए थे, जो अभी जेल में है। मतलब लगातार ऐसे सालभरों को पकड़ा जा रहा है, है ना। जो एचएमटी की नर्सिंग भर्ती परीक्षा नष्ट होने से छात्र हो रहे हैं परेशान, क्योंकि देखिए दोस्त, बहुत मेहनत लगती है जब किसी एग्जाम की आप तैयारी करते हैं। कई सालों की मेहनत आपको एक बार आप एग्जाम में बैठते हैं, परंतु यदि उस एग्जाम का पहले से ही पेपर आउट, कुछ ऐसे लोग होते हैं जो अपने स्थान पर दूसरे अभ्यर्थियों को बैठा कर ऐसे पेपरों को नष्ट कराने का पूरा प्रयास करते हैं, जिससे लोगों, बहुत सारे जो लोग हैं उनको नुकसान पहुंचता है, है ना। तो ये देखिए आपको बताया जा रहा है कि मतलब जो न्यूज़ में जो आपको सामने आया है तो उन्होंने बोला इंस्टीट्यूट की मेडिकल विंग के पूर्व प्रदेश समन्वयक रवि परमार ने संचालन के ऊपर आरोप लगाते हुए कहा कि 15 लाख रुपए में प्रश्न पत्र बेचे गए हैं। मतलब कितने? 15 लाख रुपए में जो प्रश्न पत्र हैं यानी एग्ज़ाम यानी क्वेश्चन पेपर है, उनको बेच दिया गया था। यही कारण है कि samvida nursing staff भर्ती का जो पेपर है वह पहले ही लीक हो चुका था। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट न्यूज़ है दोस्तों, पत्रकार बनने के लिए डिग्री या डिप्लोमा होना अब जरूरी होगा, क्योंकि देखिए कोई भी लोग आके पत्रकारिता नहीं कर सकता है। इसके लिए अब आपको कोई भी डिग्री या फिर कोई डिप्लोमा होना जरूरी है। पत्रकारिता विश्वविद्यालय के नए परिसर में बिशनखेड़ी में भारतीय प्रेस परिषद की उप समिति की बैठक में दो सत्रों में हुई थी। इसमें पत्रकारिता के लिए की पढ़ाई और डिग्री लिए सुझाव दिए गए थे, है ना। अब आपको क्या है, जो आपको सुझाव है वो देख लीजिए क्या क्या है। ग्रामीण क्षेत्रों में भी पत्रकारिता की शैक्षणिक योग्यता बारहवीं में डिप्लोमा जरूरी हो। सरकारी सॉरी शहरी क्षेत्रों में स्नातक स्नातकोत्तर डिग्री होनी जरूरी होनी चाहिए। डिग्री वाले पत्रकारिताओं को ही आर एन आई या आर एन आई फॉर्म में पत्रकारिता की डिग्री अतः कॉलम रखा जाना चाहिए। मतलब आपको यदि आप पत्रकारिता करते हैं तो आपके पास कम से कम बारहवीं तक की पढ़ाई होनी चाहिए। यदि आप ग्रामीण स्तर पर करते हैं और यदि आप शहरी स्तर पर पत्रकारिता कर रहे हैं तो आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री तो कम से कम होनी ही चाहिए। यदि आपके पास ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री है तो आप पत्रकारिता कर सकते हैं। ये बैठक में निर्णय लिया गया था। इसके बाद दोस्तों पटवारी बनने के लिए आपको मैंने कल ही न्यूज़ दिखाई थी, यदि आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आपको डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दे दे रहा हूँ, उसको देख लीजिए। पटवारी बनने के लिए पीएचडी धारी, बीटेक धारी भी आवेदन कर चुके हैं। इसकी कल मैंने आपको मतलब एक फैक्ट फाइल निकल के आई थी जो कि मैंने आपके द्वारा साझा की गई थी, तो वो कि आपको डिस्क्रिप्शन में या पिन कमेंट में आपको लिंक दे दूंगा, उसे आप पूरा देख लीजिए क्या है उसका पूरा मामला, कि कितने लोगों ने उसमें पार्टिसिपेट किया है, है ना। ठीक है, इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट न्यूज है प्रारंभिक एवं मुख्य परीक्षा के अलग अलग फॉर्मूले से बड़ी उलझन। आपको बता दें mppsc ने अपने जो राज्य सेवा आयोग 2020 के परिणाम जारी तो कर दिए थे, लेकिन परिणाम के अलग अलग फॉर्मूले के कारण कई उलझन विवाद में खड़ी हो चुकी। परिणाम की देखो घोषणा के बाद आपत्ति के सामने आई है, मामला कोर्ट को ले जाने की तैयारी शुरू कर दी गई है। मतलब ये जो मामला है अब हाई कोर्ट तक जाने की इसकी मतलब क्या है शुरुआत कर दी गई। मैंने आपको बताया था कि वह कौन सा फॉर्मूला आपको अपनाया गया था, सैंतीस का जो आपको बताया सैंतीस तेरह का जो फॉर्मूला था ये आपको उस समय लागू किया गया था। जो पहली आपत्ति उन्होंने बताई, जो आपत्ति दर्ज की है, देखिए इन्हें दो आपत्तियों की बताया गया विवाद में है। पहली आपत्ति क्या है, सामान्य प्रशासन विभाग में सैंतीस तेरह तेरह लागू करने वाले आदेश के बिंदु तीन में स्पष्ट लिखा कि प्रारंभिक परीक्षा में जो अभ्यर्थी प्रावधानिक सूची में है वो अगले दोनों चरण यानी कि दूसरी परीक्षा में इंटरव्यू तक प्रभावित श्रेणी में ही रहेगा। ऐसी दूसरी आपत्ति अभ्यर्थी द्वारा यहाँ पर बताई गई है। ठीक है, इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट न्यूज़ है, कर्मचारी चयन मंडल में जो जमा राशि है चार सौ तिरासी करोड़ रुपए अब युवाओं के खर्च में, मतलब युवाओं के हित में ये खर्च होगी। इसके लिए मैंने एक प्रॉपर वीडियो आपको बना के दी है, यदि आप चाहें तो उस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मैं दे दे रहा हूं या पिन कमेंट में लिंक है, उसे पूरा देख लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद दोस्तों जो नेक्स्ट न्यूज है वो मान्यता प्रारंभ जो प्राइमरी स्कूलों को सालाना बीस हजार और मिडिल को अस्सी हजार देने के लिए उन्होंने मान्यता बताई गई है, मतलब मान्यता दे दी गई है। संगठन की चेतावनी मांग यदि पूरी नहीं की जाएगी तो अब उसके लिए वो हड़ताल करेंगे। क्या करेंगे दोस्तों, वो अपना हड़ताल करेंगे। कौन सी, मतलब प्राइमरी स्कूल के टीचर के द्वारा। अब दोस्तों एक और है, मेडिकल यूनिवर्सिटी द्वारा एक नई मतलब सूचना जारी की गई है कि अब मेडिकल में हो सकती शिकायत, ट्रैक कर सकते हैं मेडिकल स्टूडेंट। ऑनलाइन मोड में अब आप अपनी शिकायत को भेज सकते हैं। इसके लिए आपको वेबसाइट दी गई है W W M P M C U dot E D U dot in पर आप अपनी जो शिकायत है ऑनलाइन मोड में आप उसे उन्हें यूनिवर्सिटी तक भेज सकते हैं। ये जो मध्य प्रदेश के मेडिकल साइंस यूनिवर्सिटी जबलपुर के द्वारा ये निकाली गई है, ठीक है। आपको बता दें दोस्तों कि आज जेईई मेंस का रिजल्ट आया है, तो स्टूडेंटों के अनुसार बताया जा रहा है कि फिजिक्स केमिस्ट्री तो आसान थी, परंतु जो मैथमेटिक्स है उसका लेवल थोड़ा सा बढ़ गया है। फिर भी इसके बावजूद आपको बता दें 99.9 परसेंटाइल हासिल कर ओज रहे सिटी टॉपर। मतलब फिर भी एग्जाम कितना भी कठिन हो, जेई एग्जाम का आप रिजल्ट देख सकते हैं 99.9, यानी अर्थात कहा जाए तो 100% तक लोगों ने अपना स्कोर कर दिया है, मतलब पेपर कठिन होने के बावजूद भी, है ना। ये इसके बाद दोस्तों आपको बता दें एक ऐतिहासिक जो न्यूज़ निकल के आई, रातापानी सेंचुरी के जंगलों में मिली 900 साल पुरानी परमार कालीन तीन मंदिरों के अवशेष। ग्यासपुर का बाजरा मठ कोड़ांग के समय का पूर्व सूर्यकालीन मंदिर निकला है। मतलब अब देखिए बता दें कि मतलब जो परमार कालीन जो मंदिर है वो अब आपको निक, उनके अवशेष निकलकर आज सामने देखने को मिले हैं। इसके बाद दोस्तों बता दें मध्य प्रदेश की नेशनल हाईवे 155 पर एमपीआरडीसी के रोड में 140 ब्लैक स्पॉट पर शाम 6 से 9 बजे तक सबसे ज़्यादा हादसे देखने को मिले। ये आंकड़े उन्होंने जारी किए हैं, मतलब मध्य प्रदेश के रोज रोड विभाग ने आंकड़े जारी किए कितने लोग यहाँ पर हादसे हुए हैं। इसके बाद दोस्तों हिंदी विधि के छात्र परीक्षा देने पहुंचे, परंतु पेपर ही स्थगित कर दिया गया था। मतलब अभी तक जो एग्जामिनर है उनको ये भी नहीं पता था कि जिस एग्जाम में वो बैठे हैं उसका पेपर तो स्थगित ही हो चुका है, है ना। तो ये उनकी पूरी न्यूज़ है, बता ये मतलब कि कितने सत्रह केंद्रों बनाए गए थे जिसमें 6000 विद्यार्थी शामिल हुए थे, परंतु 14 फरवरी तक ली जाने वाली थी ये परीक्षा, परंतु अब यह परीक्षा क्या है रद्द कर दी गई है, है ना। इसके बाद दोस्तों 15,000 से ज़्यादा छात्र देंगे फर्स्ट ईयर की पूरा परीक्षा, रिजल्ट 20 मार्च तक आएगा। आपको बता दें देवी होलकर यूनिवर्सिटी जो कि यूजी में फ़र्स्ट ईयर के छात्रों की सप्लीमेंट्री परिणाम 20 मार्च तक जारी होंगे। आपको बता दें, इस बार पंद्रह हज़ार से ज़्यादा छात्रों ने प्रथम प्रथम ईयर्स की जो परीक्षा उसमें पूरक आने की सप्लीमेंट्री आई थी। इसके बाद दोस्तों आपको जो मध्य प्रदेश की सरकार है, शिवराज सरकार द्वारा एक निर्णय लिया गया कि मृत कर्मचारियों की बेटियों को मिलेगा अनुकंपा नियुक्ति। अनुकंपा नियुक्ति क्या होती है मैं बता दूं, जब कोई भी आ, आ, क्या कहते हैं, कोई भी के माता पिता यानी पेरेंट्स किसी गवर्नमेंट जॉब में होते हैं तो उसके बाद जो नौकरी मिलती है वो हमेशा की तरह पुत्रों को मिला करती थी, परंतु अब जो यह अनुकंपा नियुक्ति है यह अब पुत्रियों को भी यानी बेटियों को भी मिल सकेगी। इसके बाद दोस्तों आपको बता दें पैंतीस हज़ार अंक सूची में मिली है गड़बड़ी, रिजल्ट जारी तारीख की परीक्षा, मतलब ऐसा कैसे हो सकता है कि पैंतीस हज़ार अंक सूचियों में स्नातक की जो परीक्षा उसमें रिजल्ट में गड़बड़ी निकल के आई है। ये न्यूज़ दोस्तों आपको बता दें देवी होलकर अहिल्याबाई विश्वविद्यालय की है। उतने बड़े विश्वविद्यालय में पैंतीस हज़ार अंक सूचियों में कैसे गड़बड़ी हो जाती है, आप ये भी सोचने वाली यानी विचार करने वाली स्थिति है। ठीक है, इसके बाद देखें दो दिन में ज्वाइनिंग नहीं कराई जाएगी तो प्राचार्यों की तरफ एक तरफा कार्रवाई की जाएगी। ये उन्होंने बताया कि विद्यार्थी विद्यालय में विद्यार्थी शिक्षकों की पूर्ति के लिए अतिथियों की नहीं हुई है भर्ती, जिस कारण से यदि ज्वाइनिंग नहीं होती है तो प्राचार्य पर एक तरफा कार्रवाई की जाएगी, है ना। दे आपको बताएं दोस्तों हमारे मतलब पूरे प्रदेश में राशन कार्ड पर पचपन दशमलव सैंतीस लाख लोग ऐसे हैं जो फर्जी लाभ ले रहे हैं, मतलब उन्हें इसका कोई अधिकार भी नहीं है फिर भी उसका लाभ लिए जा रहे हैं। तो यहाँ से टॉप सोलह राज्य हैं जहाँ राशन कार्ड पर कुल अभ्यर्थी व फर्जी नाम यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। इनमें मध्य प्रदेश भी चौथे सॉरी पाँचवें स्थान पर मध्य प्रदेश यहाँ पर रखा गया, सॉरी चौथे स्थान पर ही मध्य प्रदेश है, है ना। तो ऐसे बहुत सारे आपको मतलब कहते हैं ना <clears throat> फ्रॉड के केस यहाँ पर मिलते जाएंगे, ये फर्जी वाले जो लाभ हैं उन पर केस बताए जा रहे हैं ना। इसके बाद आपको बता दें कमजोर वर्ग एवं आवासहीन के लिए मध्य प्रदेश जो सरकार है वह अब बनाएगी स्वराज कॉलोनी। स्वराज कॉलोनी क्या है दोस्तों, इनमें जो कमजोर वर्ग के लोग हैं उन्हों पर मकान योजना ये है, है ना। इसके बाद ये थी दोस्तों आज की जो मुख्य न्यूज़। I hope आपको ये न्यूज़ पसंद आएगी। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। इसके लिए आप दोस्तों आने वाली हर लेटेस्ट अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली हर छोटी बड़ी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।